दोस्तो पेरों को लगने वाली चोट समल कर चलना सिखाती और मन को लगने वाली चोट समझदारी से जीना सिखाती है गलत लोग सब के जिंदगी में आते हैं लेकिन ये लोग हमेशा सही सबक देख कर जाते हैं अगर एक हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुस्कुरा दे तो जीतने वाला भी जीत की खुशी खो देता है जिन्दगी ऐसे जियो कि अगर कोई आपकी बुराई की भी करे तो दूसरा उस पर विस्वास ना करे पतजर हुए भी ना पेरो पर ने पत्ते नहीं आते उसी तरह कठिनाई और संगर्स सहे भी ना अच्छे दिन नहीं आते दुनिया की सबसे सस्ती चीज है सला एक से मांगो हजारों से मिलती है आसावादी आदमी हर अवदा में एक अवसर देखता है और एक निरासावादी आदमी हर अवसर में एक आवदा देखता है कलम तभी साफ और अच्छा लिखवाता है जब वो थोड़ा जुक कर चलती है वोई हाल जिन्दगी में इनसान का है तुम्हारी जिन्दगी में होने वाले हर चीज के जिमिदार तुम हो इस बात को जितनी जल्दी मान लोगे जिन्दगी उतनी बहतर हो जाएगी मंजले बहुत है और अफसाने भी बहुत है जिंद्गे की रहा में इम्तिहान भी बहुत है मत करो दुख उसका जो कभी मिला नहीं दुनिया में खुश रहने के बहाने भी बहुत है खामोस रहना किसी इंसान की कमजोरी नहीं उसका बरप्पन होता है वरना जिसको सहना आता है उसको कहना भी आता है जो मुस्कुरा रहा है उसे ददने पाला होगा जो चल रहा है उसके पाउं में छाला होगा बिना संगर्श के इंसान चमक नहीं सकता जो जलेगा उसी दिये में उजाला होगा समझनी है तो पीछे देखो जीनी है जिन्दगी तो आगे देखो आप कुछ भी करें कोई माईने नहीं रखता लेकिन आप उसे किस मन से कर रहे हैं ये बहुत माईने रखता है लक्ष सही होना चाहिए क्योंकि काम तो दीमक भी दिन दात करते हैं पर वो निर्मान नहीं विनास करती है रोटी से बिचितर कुछ भी नहीं इंसान पाने के लिए भी दोड़ता है और पचाने के लिए भी अपना आनंद चाहे किसी के साथ भी वाट लो लेकिन अपने दुखों को किसी भुरोसे मन के साथ ही वाटना चाहिए एक समय में एक काम करो और ऐसा करते से में अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और वाँ की सब प्रमात्मा पर छोड़ दो लोग बुरे नहीं होते बस जब आपके मतलब के नहीं होते तो बुरे लगने लगते है दर्द सब के एक है मगर होशले सब के अलग अलग है कोई हतास होके दिखर गया तो कोई संघर्ष करके निखर गया सच एक सरजरी की तरह है थोड़ा दर्द देता है लेकिन राहत मिलती है जूट एक पेन किलर की तरह है जो आपको अस्थाई राहत जरूर देता है लेकिन साइड इफेक्ट जीवर भर के होते है जिन्दगी मिलना किसमत की बात है मौताना वक्त की बात है लेकिन बढ़ने के बाद भी लोगों के दिलों में जिन्दा रहना ये तो करमों की बात है मतलब बहुत बज़ंदार होता है निकल जाने के बाद हर रिष्टे को हलका कर देता है निंदा से घवरा कर लक्षे कर न छोरो पर लक्षे मिलते ही निंदा करने वालों की राय वदल जाती है तकदीर वदल जाती है जब इरादे मजबूत हो हर चट्टान तूट जाती है जब इरादे फौला दी हो समय के साथ सब कुछ बदल जाता है लोग भी, रास्ते भी, अहसास भी और हम खुद भी उम्र कोई भी हो, जिंदगी रोज कोई ने कोई सबक ही सिखाती है अगर लरना ही है तो अपने गलत आदतों से लरो जो किसी को अपना होने नहीं देता आदमी की सफलता का कारण उसका वाग्य नहीं होता उसके कर्म होते हैं, पच्टावा अतीत नहीं बदल सकता और चिंता भविश से नहीं बहुत मजबूत हो जाते हैं वो लोग जिनके पास खोने को कुछ नहीं होता किस्सा जिंदगी का बस इतना ही है कि जिंदगी बनाने के चक्कर में जिंदगी जीना मत भूल जाना